नमस्कार, मैं स्वाति और आप देख रहे हैं Vindhya Times. रीवा जिले के सेमरिया थाना क्षेत्र अंतर्गत डाकपाल के पद में पदस्थ युवक की घिनौनी करतूत उजागर हुई है, जिसे सेमरिया पुलिस ने बिहार से गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल डाकपाल नाबालिग बच्ची को दो दिन पहले ही अपहरण कर अपने गृहग्राम नालंदा बिहार लेकर गया था। परिजनों की शिकायत के बाद पुलिस लगातार आरोपी की तलाश में जुटी थी। इसके बाद पुलिस को दो दिन बाद ही सफलता मिली। पुलिस ने आरोपी डाकपाल को उसके ग्राम नालंदा बिहार से गिरफ्तार कर लिया है और बच्ची को दस्तयाब कर परिजनों को सुपुर्द कर दिया है। पुलिस के मुताबिक आरोपी डाकपाल नाबालिग बच्ची से शादी करना चाहता था। फिलहाल पुलिस को मेडिकल परीक्षण के बाद घिनौनी कृत्य की पुष्टि नहीं हो पाई है और ना ही बच्ची ने अपने बयान में उसके साथ कुछ गलत कृत्य होने की जानकारी दी है। पुलिस ने पॉक्सो एक्ट में गिरफ्तार शाखा डाकपाल सन्नी कुमार को न्यायालय के आदेश पर जेल भेज दिया है। शाखा डाकपाल की गिरफ्तारी और जेल भेजने की सूचना भी पुलिस द्वारा डाक विभाग को भेज दी गई है। रीवा पुलिस द्वारा इस प्रकार की कई घटनाओं के कई आरोपियों के विरुद्ध जिला प्रशासन के सहयोग से बुलडोजर की कार्यवाही की जा चुकी है। सेमरिया के बड़ी हर्रई में पदस्थ शाखा डाकपाल सन्नी कुमार पड़ोसी गांव की एक नाबालिग युवती को लेकर यहां से फरार हो गया था। युवती के परिजनों की रिपोर्ट पर सेमरिया पुलिस द्वारा उसे बिहार स्थित नालंदा उसके घर से गिरफ्तार कर लिया गया है और नाबालिग किशोरी को भी बरामद कर लिया गया है। आपको बता दें कि किशोरी की उम्र 14 वर्ष है। आरोपी के विरुद्ध पॉक्सो एक्ट सहित विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज कर न्यायालय में पेश किया गया है, जहां से उसे जेल भेज दिया गया है। पूरे मामले को लेकर रीवा एसपी विवेक सिंह का कहना है कि बच्ची के परिजनों के महज दो दिन शिकायत के बाद ही आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। आरोपी बच्ची के साथ शादी करना चाहता था, इसी वजह से उसे अपने गांव बहला फुसला कर ले गया था। आरोपी के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मामला पंजीबद्ध कर लिया गया है। इसके बाद उसे जेल भेज दिया गया है।
सर ये सिमरिया थाना क्षेत्र अंतर्गत एक शासकीय कर्मचारी को पुलिस ने पॉक्सो एक्ट के तहत गिरफ्तार किया, क्या
ये उन्नीस तारीख को पुलिस को सूचना मिली थी सिमरिया थाने में कि एक करीब तेरह चौदह साल की बच्ची है, उसको एक व्यक्ति बहला फुसला के ले गया है और ये भी पता चला कि वो शासकीय कर्मचारी भी है, लेखपाल भी था और जिसके आधार पर तत्काल पुलिस की टीम एक्टिव हुई थी और दो दिन बाद पुलिस ने आरोपी को और उस नाबालिग बच्ची को नालंदा बिहार से दस्तयाब किया है और उसको फिर यहाँ ला के आरोपी की गिरफ्तारी करके उसको जेल भेजा गया तीन सौ तिरसठ, तीन सौ छियासठ I P C की धाराओं में। और बच्ची का बयान और मेडिकल वगैरह सभी चीज़ की गई हैं। अभी कथन में कुछ बच्ची ने अपने साथ कोई गलत काम होना नहीं बताया है और ना ही मेडिकल रिपोर्ट में आया, इसलिए तीन सौ तिरसठ और तीन सौ छियासठ धाराओं में उसकी जेल उसको भेजा गया है। बाकी अभी विवेचना जारी है और जैसा पाया जाएगा उसके आधार पर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। इसमें
बच्ची की उम्र क्या है सर? आरोपी का नाम क्या है?
बच्ची की उम्र तेरह से चौदह साल है और आरोपी का नाम शनि सिंह पासवान है। ये मूलतः बिहार का रहने वाला है और यहाँ पे उसकी नौकरी लगी थी और सिमरिया थाना क्षेत्र में ही सहायक लेखपाल के रूप में नौकरी कर रहा था वो।
कब से लेके फरार था?
ये उन्नीस तारीख को ये फरार हुआ था।
उद्देश्य क्या था सर इसको वहाँ रखना कोई गलत कृत्य भी नहीं हुआ।
आ, इसका उद्देश्य जो अभी तक आया है कि संभवतः वो बच्चे से शादी करने के उद्देश्य से उसको ले गया था।